सब्सक्राइब करें हमारा ऑफिशियल YouTube channel और बेल आइकन दबाकर पाएं सभी नोटिफिकेशन।
सच्चियां जोतां वाली माता जयकारा शेरां वाली जी दा।
तेरी सदा बोल सच्चे दरबार की जय।
अभी सभी श्रद्धालु भक्तजन तीन बार ओंकार अक्षर का नाद करेंगे। एक साथ उच्च स्वर से, लंबे स्वर से, हृदय से आवाज निकालते हुए माता जी के चरणों में यह प्रार्थना करते हुए, हे माँ, इन परम स्तोत्रों से यदि कहीं भी कुछ भक्ति का लेश मिले उसी से प्रसन्न हो जाओ, हमारे अपराधों को क्षमा करो एवं मनोकामना को पूर्ण करो। ऐसा मन में माता जी के चरणों में भाव करते हुए आप सभी भक्तजन तीन बार एक साथ ओंकार अक्षर का नाद कीजिएगा। ओ ओंकारं बिंदुं संयुक्तं नित्यं ध्यायन्ति योगिना कामदं मोक्षदं चैव श्री ओंकाराय नमो नमः। योगी जन बिंदु से संयुक्त इस ओंकार का नित्य प्रति काम एवं मोक्ष की प्राप्ति के लिए ध्यान करते हैं। हमारी सृष्टि का स्वरूप ही ओंकार स्वरूपा ही है तथा इसके आदि एवं अंत में इसी अक्षर का गुंजायमान सदैव होता रहता है। ओंकार अक्षर के जाप से, उच्चारण से कई आदि व्याधियों का विनाश भी होता है। हे माँ, इस प्रणव अक्षर ओंकार में आकार, ओकार और मकार के रूप में, ब्रह्मा, विष्णु एवं महेश के रूप में आपकी नित्य स्थिति है तथा बिंदु स्वरूपा अर्ध मात्रा जिसका विशेष रूप से उच्चारण नहीं किया जा सकता वह भी आप ही है। सच्चियां जोतां वाली माता तेरी जयकारा शेरां वाली जी दा। अभी आप सभी श्रद्धालु भक्तों ने पूर्ण तन्मयता से तल्लीन होकर श्रद्धा पूर्वक एकाग्रचित होकर माता जी के इस दिव्य पाठ का श्रवण किया। जिस श्रद्धा से आप सभी ने इस पाठ का श्रवण किया है, स्वयं पाठ किया है, उसी रूप में जगदम्बा वैष्णो माता प्रसन्न होकर आपकी मनोकामना को पूर्ण करें, ऐसी माता से प्रार्थना है। ए वीर तेरे जगदुपेति सुखम तथैते कुर्वन्तु नाम नरकाय चिराय पापम संगाम मृत्युमधिगम दिवम प्रयांतु मत्ते महितान विनिहंसी देवी। देवी, इन राक्षसों के मारने से संसार को सुख मिले तथा ये राक्षस चिरकाल तक नरक में रहने के लिए भले ही पाप करते रहे हों, इस समय संग्राम में मृत्यु को प्राप्त होकर स्वर्गलोक में जाएं, निश्चय यही सोचकर आप शत्रुओं का वध करती हैं।
दिष्टे किंग न भवति प्रकरोसि भस्म सर्वासुराड़ेषु जत्पहिनोषि शस्त्रम लोकान प्रयांतु रेवो शस्त्रभूता इत्थं मतिर्भवति तेषु तेति साध्वी। आप शत्रु पर शत्रु का प्रहार क्यों करती हैं? समस्त अवसरों को दृष्टिपात मात्र से भस्म क्यों नहीं कर देती? इसमें एक रहस्य है कि शत्रु भी हमारे शस्त्रों से पवित्र होकर उत्तम लोक में जाएं। इस प्रकार उनके प्रति भी आपका विचार अत्यंत उत्तम रहता है। खड़ पहाड़ नेकर विस्तृत सोग्री शोलाग्र कांति निभेन दिशो अस्त्राणाम जन्नादा विलम शोधन खंड जोग्याणम तब लोकताम तदेत। खड़ग के तेज पुंज के भयंकर दीप्ति से तथा आपके त्रिशूल के अग्रभाग की घनीभूत प्रवाह से चौंधियाकर जो असुरों की आंखें फूट नहीं गई, उसमें कारण यही था कि वे मनोहर रश्मियों से युक्त चंद्रमा के समान आनंद प्रदान करने वाले आपके सुंदर मुख का दर्शन करते थे। सच्चियां jyotan wali मां
वाली माता तेरी सदा ही जय।
जयकारा शेरां वाली जी दा।
बोल सच्चे दरबार की जय।
आप सभी श्रद्धालु भक्तजन चैत्र शुक्ल प्रतिपदा से नवरात्र प्रारंभ करके अपनी भक्ति को पूजा पाठ द्वारा अग्रसर कर रहे थे। आज नवरात्र का अंतिम दिन है, नवरात्र समाप्त हो रहे हैं और नवमी प्रातः नौ बज के छत्तीस मिनट तक है। सभी भक्तों ने कल नवमी को ही शाखा विसर्जन कर दिया होगा, क्योंकि आज दशमी प्रारंभ हो जाएगी और रविवार होगा। इस दिन आज अंतिम दिन में भी आप नवमी को माता सिद्धिदात्री के दर्शन करते हैं। सिद्धिदात्री अर्थात सभी सिद्धियों को देने वाली। आठ, कई जगह आठ प्रकार की सिद्धि हैं और छत्तीस सिद्धि में दिखी गई है। दूर से किसी वस्तु को सुनना, अपने रूप को छोटा बना लेना, बड़ा बना लेना, ये सब प्रकार की सिद्धि हैं। भगवान शंकर जी ने भी इन्हीं सिद्धियों को प्राप्त करने के लिए दुर्गा माता जी की इन्हीं सिद्धिदात्री की आराधना की थी। ये सिंह पर आरूढ़ हैं और अपने हाथों में क्रमशः शंख चक्र गदा पद्म धारण किए हुए हैं। ये कमल पर भी आसीन रहती। इन्हीं की कृपा से भगवान शंकर जी को आधा श्री देवी का प्राप्त हुआ था और वो अर्धनारीश्वर के रूप में विख्यात हुए थे। आज के दिन इन सिद्धि मा सिद्धिदात्री महाराज की आराधना करके भक्तिगण सभी सिद्धियों को प्राप्त करते हैं और पुण्य फल की प्राप्ति करते हैं। आज सूर्य भगवान मेष राशि को मेष राशि में संक्रमण कर रहे हैं और इसलिए ये मेष संक्रांति के नाम से विख्यात हैं।
इस दिन वैशाख मास में प्रातः सूर्योदय से पहले स्नान करना ये विशेष पुण्य फल को प्रदान करता है। राजा महीरथ जो ऐश्वर्य संपन्न थे, परंतु किसी कारण उनका तेजहीन, वो तेजहीन हो गए थे और उन्होंने प्रातः स्नान करके वैशाख मास को दान पूजा द्वारा अक्षय फल की प्राप्ति की थी। वैशाख मास में भक्तजन जो प्यासे को पानी पिलाते हैं, गर्मी में उसको छाया करते हैं, पंखा झुलाते हैं, उसको पादुका दान करते हैं, उनको विशेष पुण्य फल की प्राप्ति होती है। आज के दिन तिल दान भी करना चाहिए, अर्थात पितरों का जो तर्पण भी करना चाहिए। आप सभी लक्ष्मी माता के धाम में विराजमान हैं। इनका प्राकट्य कई रूप में हुआ माना जाता है। एक तो ऐसा माना जाता है कि राधा जी के दक्षिणांश से लक्ष्मी प्रकट हुई, इसी प्रकार कृष्ण जी के दक्षिणांश से भगवान विष्णु प्रकट हुए। और दूसरी ऐसी कथा है कि एक बार भगवान इंद्र मधुपान से प्रमत्त हुए, कैलाश धाम से वैकुंठ धाम की ओर जा रहे थे। रास्ते में उन्होंने दुर्वासा ऋषि को देखा और उनको प्रणाम किया। दुर्वासा ऋषि प्रसन्न हुए और उन्होंने भगवान विष्णु द्वारा प्रदत्त पारिजात पुष्प इंद्र को दिया, परंतु इंद्र मधुपान से प्रमत्त थे, अतः उन्होंने इस पुष्प को अभिमान पूर्वक हाथी पर डाल दिया, जिससे दुर्वासा जी कुपित हो गए और उन्होंने श्राप दे दिया कि इंद्र, तूने मेरे द्वारा दिए गए इस पुष्प का अपमान किया है, अतः लक्ष्मी आपके धाम को छोड़कर भगवान विष्णु के धाम में चली जाएं। तब दुर्वासा के श्राप से इंद्र श्री विहीन हो गए, स्वर्ग लक्ष्मी विहीन हो गया। तब सभी देवगण ब्रह्मा जी को साथ लेकर के, गुरु जी को, बृहस्पति को साथ लेकर के वैकुंठ धाम में भगवान विष्णु के पास गए और उनसे प्रार्थना की कि महाराज, स्वर्ग में जो लक्ष्मी माता रूठ करके आपके धाम में चली आई हैं, इसलिए कोई ऐसी युक्ति बताइए जिससे पुनः हमारे स्वर्ग में लक्ष्मी माँ का निवास हो। उसमें भगवान विष्णु ने देवताओं को उपदेश देते हुए कहा कि जहाँ शिव की पूजा नहीं होती, जहाँ तुलसी का आरोपण नहीं होता, जहाँ शंख ध्वनि नहीं होती, जहाँ अतिथियों का आदर सम्मान नहीं किया जाता, जहाँ भक्तजन व्रत उपवास नहीं करते, सभी हिंसा युक्त रहते हैं, द्वेष भाव रखते हैं, वहां से लक्ष्मी रूठ करके चली जाती है। तब उन्होंने लक्ष्मी माता को क्षीर सागर के जहाँ उत्पन्न होने की आज्ञा दी और देवताओं को परामर्श दिया कि आप दैत्यों के साथ मिलकर के समुद्र का मंथन करो। तब सभी देवताओं ने दैत्यों के साथ मिलकर के मंदाचल पर्वत को मथानी, कश्यप को आधार और शेषनाग की रस्सी बना करके समुद्र का मंथन किया, जिससे कई प्रकार के रत्न प्रकट हुए, जिनमें उच्च शवा घोड़ा, कामधेनु गाय, ऐरावत हाथी, धन्वंतरि जी अमृत का कलश लिए हुए और साथ में लक्ष्मी जी माता जी प्रकट हुई। और उस समय उन्होंने भगवान विष्णु जो शेषनाग की शैया पर विराजमान थे उनको वरमाला डाली और सभी देवताओं ने, ब्रह्मा जी ने, शंकर जी ने उनकी स्तुति की, जिससे लक्ष्मी माता ने उन पर अपनी कृपा दृष्टि डाली और स्वर्ग में लक्ष्मी का निवास हो गया। इसलिए हम भक्तों में चाहिए कि हमारे घरों में लक्ष्मी का निवास रहे। हमें भगवान विष्णु द्वारा उपदेशित मार्ग पर चलना चाहिए, अर्थात घर में तुलसी का आरोपण होना चाहिए, शिव की पूजा होनी चाहिए, शंख ध्वनि होनी चाहिए, अतिथि का आदर सम्मान व्रत उपवास रखना चाहिए, जिससे लक्ष्मी माता जी हमारे घर में सदैव विराजमान हैं। आप सभी सौभाग्यशाली एवं पुण्यकर्मी हैं, जिनको आज उन्हीं के धाम में माता महाकाली, महालक्ष्मी एवं महासरस्वती जी आदि काल से संपूर्ण विश्व भर में संयुक्त रूप में केवल यही विराजमान होती आपको शक्ति, ऐश्वर्य, ज्ञान के वरदान से संपन्न कर रही है। तीनों महाशक्ति जड़ मूल से एक हैं, ऊपर के तीन स्वरूप और उन्हीं के चरणों से गंगा स्नान कराती हुई परिक्रमा करती बह रही है, जिसमें आप स्नान करते हैं, चरणामृत ग्रहण करते हैं। इन्हीं के साथ बाएं हाथ पहाड़ी पर गणपति महाराज, सूरज, चंद्रमा, बटुक तथा प्रहलाद जी और साथ में माता जी का वरद हस्त भक्तों प्रत्येक क्षण आशीर्वाद प्रदान कर रहा है। सामने शंकर भगवान जी शिवलिंग रूप में विराजमान और इन्हीं तीनों महाशक्तियों का निवारण मंत्र, बीज मंत्र ओम ऐं ह्रीं क्लीं चामुंडाई विच्चे कलिकाल में भक्तों का विशेष उद्धार करने वाला है, जिसमें ऐं के चरण से आपको विद्या की प्राप्ति होती है। जो बच्चे विद्या में निर्बल हैं, केवल ऐं ऐं अक्षर का उच्चारण करने मात्र से ही विद्या में निपुण हो सकते हैं। ओम ऐं ओम अथवा ओम ऐं सरस्वती नमः, इसका जाप करने से विद्यार्थियों को विद्या की प्राप्ति होती है। ह्रीं के उच्चारण से आपको दूध, पुत्र, धन, ऐश्वर्य, सुख संपत्ति, नेक कमाई, हर प्रकार की मनोकामना, घर गृहस्थी, देश विदेश में सिद्धि मान प्राप्त होता है। और क्लीं के उच्चारण से आपको शक्ति प्राप्त होती है, आपके शत्रु तथा रोगों का नाश होता है। चामुंडा माता जी का नाम एवं बच्चे के रूप में आप हमें अभय प्रदान करती हैं। आइए इसी निवारण मंत्र का उच्चारण माता जी चरणों बैठे हुए हम सभी भक्तियां तीन बार करें। ओम ऐं ह्रीं क्लीं चामुंडा जय विच्चे।
ॐ ऐं ह्रीं क्लीं चामुण्डायै विच्चे।
ओम ऐं ह्रीं क्लीं चामुंडा जय विच्चे।
ॐ ऐं ह्रीं क्लीं चामुण्डायै विच्चे।
ओम ऐं ह्रीं क्लीं चामुंडा जय विच्चे।
ॐ ऐं ह्रीं क्लीं चामुण्डायै विच्चे।
सच्चियां जोतां वाली मां
वाली माता तेरी सदा
जयकारा शेरां वाली जी दा।
बोल सच्चे दरबार की जय।
घर में भी नित्य प्रति स्नानोपरांत शुद्ध वस्त्र धारण करके आप इसका कम से कम एक माला जाप अवश्य करें, जिससे तीनों शक्तियां आपको स्वतः प्राप्त हों और आपकी गृहस्थी ठीक प्रकार से चले। दुर्गा वैष्णो माता आप आए हुए सभी भक्तों की मनोकामनाएं तो अपने मन में संजोए माता के प्रति लाए हैं, सभी पूर्ण करें। माता जी का वरद हस्त सदैव आपके शीश पर रखा रहे और आप उत्तरोत्तर उन्नति के मार्ग पर अग्रसर होते रहे। सच्चियां जोतां वाली
माता।
तेरी सदा ही जय।
जयकारा शेरां वाली जी दा।
बोल सच्चे दरबार की जय।
सब्सक्राइब करें हमारा ऑफिशियल YouTube channel और बेल आइकन दबाकर पाएं सभी नोटिफिकेशन।